Hello students, today we start class 10th math chapter 3 exercise 3.3 question number 3 देखिए। Form the pair of linear equations for the following problems and find their solution by substitution method. बेटे आपको वर्ड प्रॉब्लम दी गई है, वहाँ से आपने पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन बनाकर उसका सोल्यूशन देना है सब्सटीट्यूशन मेथड से, ठीक है। तो हमारे पास फिफ्थ पार्ट है, a fraction becomes nine by eleven if two is added to both the numerator and the denominator. If three is added to both the numerator and denominator it becomes five by six. Find the fraction. आपको बोला गया है बेटा कि हमारे पास नाइन बाई इलेवन फ्रैक्शन बन जाएगी जब हम टू जो है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में ऐड करेंगे, ठीक है। और दूसरी बार बोला आपको थ्री हम ऐड करेंगे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में, हमारे पास फ्रैक्शन जो है वो फाइव बाई सिक्स बन जाएगी। फाइंड द फ्रैक्शन। तो फाइंड द फ्रैक्शन से बेटा हम स्टार्ट करते हैं। Let the numerator be x and denominator be y and fraction be, numerator ये है, डिनोमिनेटर आपने ये लिया, फ्रैक्शन क्या बन जाएगी एक्स बाय वाई। ओके, तो अब आप करेंगे by the question. By the question बेटा हमें क्या बोला गया था, हमारे पास नाइन बाई इलेवन फ्रैक्शन बन जाएगी जब हम डिनोमिनेटर में और न्यूमरेटर में टू ऐड करेंगे। न्यूमरेटर हमारे पास x है, x में आपने ऐड किया टू और डिनोमिनेटर है आपके पास y, y में ऐड किया आपने टू, तो ये हमें क्या फ्रैक्शन देगा नाइन बाई इलेवन, ठीक है बेटा। तो इसको आप सॉल्व करेंगे आगे, इलेवन ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, इलेवन यहाँ पे मल्टीप्लाई करेगा बेटा और नाइन से y प्लस टू मल्टीप्लाई हो जाएगा। ओके, आगे आप इसको सॉल्व करेंगे, eleven x plus twenty two is equal to nine y plus eighteen. Okay बेटा, नेक्स्ट हमारे पास है इलेवन एक्स हो जाएगा, नाइन इधर आ जाएगा आपके पास और एटीन ये ट्वेंटी टू उधर जाके माइनस हो जाएगा। Eleven x minus nine y is equal to plus minus minus four, तो ये आपके पास फर्स्ट इक्वेशन होगी। ओके बेटा, अब हमारे पास दूसरी कंडीशन में बोला गया है three is added to both the numerator and denominator. तो न्यूमरेटर हमारे पास x है, डिनोमिनेटर y है, थ्री ऐड किया आपने दोनों में तो हमें जो फ्रैक्शन मिली it becomes five by six, तो आप फाइव बाई सिक्स इसके इक्वल हो जाएगा, ठीक है। अगेन आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, तो सिक्स से आपने मल्टीप्लाई किया एक्स प्लस थ्री को एंड फाइव से मल्टीप्लाई किया आपने वाई प्लस थ्री को। तो करिए इसको, सिक्स एक्स हो जाएगा प्लस सिक्स थ्री ज़ा eighteen, five y plus fifteen. Solve करिए बेटा इसको, सिक्स एक्स वेरिएबल एक side minus five y is equal to fifteen, और ये यहाँ पे एटीन प्लस का उधर जाके माइनस हो जाएगा आपके पास, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिख रहे हैं आगे six x minus five y is equal to plus minus minus, तो बड़े का साइन आ जाएगा और माइनस भी हो जाएगा, माइनस थ्री आ गया आपके पास। ओके, ठीक है बेटा, ये दो इक्वेशंस आपके पास आ गई। अब आप क्या करेंगे, आप लिखेंगे ये फर्स्ट होगी, ये सेकंड होगी इक्वेशन। ओके, तो आप अब सब्सटीट्यूशन मेथड से करेंगे इसको सॉल्व। तो सब्सटीट्यूशन मेथड से हम कैसे करते हैं, किसी एक वेरिएबल की वैल्यू निकालते हैं एक इक्वेशन से, ठीक है। तो फर्स्ट इक्वेशन है हमारे पास eleven x minus nine y is equal to minus four, ये फर्स्ट वाली इक्वेशन थी। तो आप लिखेंगे फ्रॉम फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है, फर्स्ट इक्वेशन से आप एक्स की वैल्यू ले लेंगे, माइनस फोर आ गया और ये माइनस है उधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। X is equal to minus four plus nine y by eleven, ठीक है, इसको ले लेंगे आप थर्ड इक्वेशन। तो इसी को पुट करेंगे आप इसी इक्वेशन में नहीं किसी दूसरी इक्वेशन में पुट करेंगे। तो वो है हमारे पास सिक्स एक्स माइनस, आप लिखेंगे putting x is equal to minus four plus nine y upon eleven in second equation, ठीक है, सेकेंड इक्वेशन में आप पुट कर रहे हैं। तो आप इधर लिख रहे हैं सिक्स एक्स की वैल्यू है minus four plus nine y upon में है इलेवन, ठीक है, minus five y is equal to minus three. तो करिए सॉल्व बेटा, माइनस ट्वेंटी फोर, नाइन फाइव ज़ा फिफ्टी फोर माइनस फाइव वाई, और नीचे यहाँ पे इलेवन है आपके पास और ये माइनस थ्री। अब यहाँ पे वन रहेगा नीचे, ठीक है, तो आप डिनोमिनेटर सेम करेंगे, इलेवन आ जाएगा, minus twenty four plus five y minus यहाँ पे इलेवन बनाएंगे आप, इलेवन मल्टीप्लाई होगा, फिफ्टी फाइव वाई आ गया आपके पास, और यहाँ पे सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर है, तो यहाँ पे आप फिफ्टी फोर लिखेंगे। क्या लिखेंगे आप, फिफ्टी फोर। तो ये आपने फिफ्टी फोर लिखा है।
ओके बेटा, ये किया बेटा हमने fifty four y is equal to minus three, solve करेंगे बेटा आप minus twenty four plus minus minus तो माइनस वाई आ जाए। फिफ्टी फाइव में से फिफ्टी फोर निकाला तो वाई आ गया आपके पास। नीचे इलेवन था बेटा, यहाँ पे डिवाइड हो रहा था, उस साइड जाके क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई, इलेवन थ्री ज़ा थर्टी थ्री, तो minus y is equal to minus thirty three और माइनस ट्वेंटी फोर उधर जाके क्या हो जाएगा प्लस, ठीक है। अब minus y is equal to minus thirty three है आपके पास, प्लस माइनस माइनस और बड़े का साइन। थर्टीन में से फोर निकाला आपने, कितना आया नाइन, तो माइनस माइनस कट हो गया, वाई की वैल्यू आ गई नाइन। ओके बेटा, क्लियर है। अब ये नाइन आप किस में पुट करेंगे, थर्ड इक्वेशन में, ठीक है। आपने पुट करना है इसको थर्ड इक्वेशन में, x is equal to minus four plus nine, nine आ जाएगा, नीचे इलेवन है बेटा। X is equal to minus four plus nine nine ज़ा एट्टी वन अपॉन में इलेवन, तो प्लस माइनस माइनस एट्टी वन में से फोर गया सेवेंटी सेवन, इलेवन, कटिंग किया आपने सेवन, तो hence x is equal to seven and y is equal to कितना आया नाइन। तो, तो हमारी फ्रैक्शन क्या बनी, तो आप लिखेंगे फ्रैक्शन भी सेवन बाय नाइन, ठीक है। हमारे पास ये फ्रैक्शन आ गई। Okay, thank you.